बदायूं में दो मासूम बच्चों की हत्या के मामले में यूपी पुलिस ने तेज कार्रवाई करते हुए एक आरोपी साजिद को तो चार घंटे के भीतर ही मार गिराया और दूसरे आरोपी जावेद को बरेली से पकड़ लिया गया है। लेकिन इस बीच कुछ दिन पहले तक समाजवादी पार्टी में रहे स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी ने एक सनसनीखेज बयान दे दिया है। उनकी बेटी Sanghmitra Maurya का यह सनसनीखेज बयान सामने आया है। स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी संघमित्रा ने समाजवादी पार्टी और उसके नेताओं पर बदायूं में दंगे की साजिश का आरोप लगा दिया है। बदायूं में दो मासूम बच्चों की उनके घर में घुसकर हत्या कर दी गई थी। इस हत्या के मामले में स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी ने सपा नेता शिवपाल यादव पर शक जताया है। एक मीडिया हाउस की रिपोर्ट के मुताबिक स्वामी प्रसाद मौर्य की बेटी Sanghmitra Maurya ने बदायूं में दंगों की आशंका जताई है। अखबार ने रिपोर्ट छापी है कि संघमित्रा ने उस अखबार से कहा कि समाजवादी पार्टी दंगा कराने के लिए जानी जाती है। सपा ने जिन शिवपाल यादव को बदायूं का लोकसभा प्रत्याशी बनाया है, उन्होंने जिले में आते ही कहा था कि वो आ गए हैं तो सब ठीक हो जाएगा। वो पहले भी दंगे कराते रहे हैं। उनके यहाँ आने के बाद एक बार फिर बदायूं का माहौल बिगड़ सकता है। हो सकता है कि इसमें उनका हाथ हो और पुलिस और प्रशासन को जांच करानी चाहिए, ये कहना है Sanghmitra Maurya का। अखबार की Website में छपी रिपोर्ट के मुताबिक बदायूं से सांसद Sanghmitra Maurya ने सपा सरकार की घटनाओं को याद दिलाते हुए कहा कि बदायूं में पिछले पांच साल में पहली बार ऐसी घटना हुई है और हत्या के आरोपी का कुछ घंटे में ही एनकाउंटर कर दिया गया है। सांसद Sanghmitra Maurya ने कहा कि शिवपाल यादव को पहले अपने गिरेबां में झांक कर देखना चाहिए। उनके समय सपा प्रत्याशी बूथ कैप्चरिंग किया करते थे और सपा दंगों से वोट लेती रही है। Sanghmitra Maurya ने कहा कि सपा सरकार में सैकड़ों दंगे हो चुके थे। उन्होंने आरोप लगाया कि जवाहर बाग कांड के मुख्य सूत्रधार तो वही हैं जो अभी बदायूं से समाजवादी पार्टी के लोकसभा उम्मीदवार हैं। दोस्तों, आप जानते हैं कि सपा ने बदायूं से शिवपाल यादव को लोकसभा चुनाव के लिए उम्मीदवार बनाया है। हालांकि Sanghmitra Maurya के इस बयान पर शिवपाल यादव बुरी तरह भड़क गए। उन्होंने संघमित्रा के सभी आरोपों को निराधार बताया। सपा प्रत्याशी शिवपाल यादव ने कहा कि संघमित्रा की ऐसी बयानबाजी पर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए और ये सब बीजेपी की राजनीति है।
इससे पहले मंगलवार को दो युवकों साजिद और जावेद ने अपनी जान पहचान वाले विनोद नाम के व्यक्ति के दो नाबालिग बच्चों की उन्हीं के घर में घुसकर बेरहमी से हत्या कर दी थी। रिपोर्ट है कि जब साजिद बच्चों का गला काट रहा था तो उसके इरादों से अनजान बच्चों की मां साजिद के लिए ही चाय बना रही थी। दोस्ती और जान पहचान में बिना वजह भरोसे के कत्ल के इस मामले को शिवपाल यादव राजनीति चमकाने के लिए कानून व्यवस्था से जोड़ रहे हैं। शिवपाल यादव ने कहा था कि उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था बुरी तरह से ध्वस्त हो चुकी है। शायद शिवपाल यादव चाहते हैं कि अब यूपी पुलिस को हर घर में मौजूद रहना चाहिए, जो वहां आने वाले हर इंसान से पहले पूछताछ करे, उसकी तलाशी ले और फिर उसे किसी सदस्य से, उस घर के सदस्य से बात करने दे। सपा नेताओं के संवेदनहीन बयानों पर यूपी के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि सपा में नैतिकता नाम की कोई चीज नहीं बची है और अगर बची है तो बदायूं मामले पर राजनीति ना करें। ये बहुत पीड़ादायक जघन्य अपराध है। दो अबोध बच्चों की निर्मम हत्या की गई है। पुलिस इस मामले में कार्रवाई कर रही है। आप जानते हैं कि बदायूं जिले की बाबा कॉलोनी में मंगलवार शाम सलून चलाने वाले साजिद ने अपने पड़ोसी के घर में घुसकर दो सगे भाइयों की उस्तरे और धारदार हथियार से गला काटकर हत्या कर दी थी। मामला दो संप्रदायों से जुड़ा होने के कारण इलाके में काफी तनाव था। गुस्साई भीड़ ने दो दुकानों में तोड़फोड़ भी की थी। वहीं पुलिस ने मुखबिर की सूचना के आधार पर मौका वारदात से फरार हुए हत्या के आरोपी साजिद को चार घंटे में ही एनकाउंटर में मार गिराया था। इसके बाद पच्चीस हजार रुपए का आरोपी जावेद फरार चल रहा था, जिसे बरेली से गिरफ्तार कर लिया गया।